नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Agritech Guruji और मैं हूं आपका दोस्त सुरेश जाट। दोस्तों ये मशीन क्या है वैसे तो आपको बताने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये Brush cutter है और लगभग सभी किसान भाई इसके बारे में जानते हैं। मेन मुद्दे की बात आती वो ये कि सर्विस कितनी बढ़िया, कंपनी कितनी बढ़िया है और कीमत कितनी अच्छी है। और ये तीनों ही चीज़ें किसान भाइयों को सबसे बढ़िया मिलती है तो वो है Drizzle India इंदौर की कंपनी। जहाँ पिछले साल मैं आया था वहाँ हमने Brush cutter देखे थे, तो इस साल वापस जब गेहूँ कटाई का सीज़न चलने वाला तो मैं एक बार फिर आ गया हूँ कि इस बार Drizzle India कंपनी किसान भाइयों के लिए कितने प्रकार के Brush cutter लाई है और कौन से कौन से Brush cutter लेके आई हैं। तो सर नमस्कार सर।
सर आपको भी नमस्कार और हमारे सभी किसान भाइयों को भी नमस्कार।
तो सर Brush cutter के बारे में तो डिटेल से बातचीत करेंगे। सबसे पहले बताइए कि पिछले साल के मुकाबले इस बार नया क्या लेके आए हैं?
सर पिछली बार जैसे कि हम 2 स्ट्रोक लाए थे 52 cc side pack back pack और 4 स्ट्रोक में GX35 जो कि 35 cc होता है साइड पैक बैक पैक में, तो उसी कड़ी में एक चीज़ और आगे बढ़ा दी है। एक्चुअल में होता यह था कि किसानों को चाहिए था पावर तो 2 स्ट्रोक का, ठीक है, और चाहिए था इंजन 4 स्ट्रोक। मतलब अब होता यह था कि 2 स्ट्रोक में जाते थे तो 52 cc engine मिल जाता था, है ना, लेकिन अब चूंकि वो 2 स्ट्रोक था, अब व्यक्ति को अब 4 स्ट्रोक में अगर जाएगा तो 35 cc से ऊपर कोई इंजन आता नहीं था, तो इसके लिए आप 50 cc में 4 स्ट्रोक इंजन में साइड पैक और बैक पैक Brush cutter भी लेके आए।
तो अभी सारे 4 स्ट्रोक में दे रहे हैं आप Brush cutter?
नहीं, 2 स्ट्रोक भी उपलब्ध है, अगर किसी व्यक्ति को 2 स्ट्रोक चाहिए तो 2 स्ट्रोक भी उपलब्ध है, और 4 स्ट्रोक में भी 35 cc वाला जो ऑलरेडी चल रहा है, जो कि गेहूं काटने के लिए तो सर्वोत्तम है, बेस्ट है, वो भी है। और इसके अलावा किसी को अगर टीलिंग का काम भी करना है ज़्यादा और Harvesting भी करना है, दोनों काम ही ज़्यादा है, तो उसके लिए फिर 4 स्ट्रोक में 50 cc का इंजन लाए।
नहीं, हाँ, ये थोड़ा कंफ्यूजन दूर कर दो किसानों का। उनको लगता है कि उनको साइड पैक लेना चाहिए या बैक पैक लेना चाहिए, मतलब उसके लिए आप क्या सजेस्ट करते हैं किसान भाइयों को?
सर मेरे हिसाब से तो साइड पैक ही लेना चाहिए, अगर क्योंकि Harvesting अगर करना है आपको तो साइड पैक से बेस्ट ऑप्शन कोई भी नहीं है। उसका सीधा सा फंडा क्या होता है कि साइड पैक में जो रॉड रहती है वो साइड में टंगती है, तो आप उसको 180 डिग्री घुमा सकते हो easily as per your requirement, आपकी जितनी रिक्वायरमेंट है आप उसको घुमा सकते हो। लेकिन अब क्या होता है, बैक पैक में ये फ्लेक्सिबल शाफ्ट रहती है, तो ये हाथ पे वजन भी ज़्यादा लगता है।
ये हाथ पे वजन ज़्यादा लगता है,
यूँ व्यक्ति को सुनने में क्या अच्छा लगता है, अरे बैक पैक है, पीठ पर टांग लेंगे तो ईजी रहेगा, वजन कम हो जाएगा, बट ऐसा नहीं है। होता क्या है, देखो इसकी एक लिमिटेशन है, ये इससे ज़्यादा नहीं घूम सकता, ये इससे ज़्यादा नहीं घूम सकता, ठीक है। तो होता क्या है कि इसमें पीठ पे जोर ज़्यादा आता है, ठीक है, व्यक्ति को झुक के काटना पड़ता है, लेकिन साइड पैक में व्यक्ति सीधा काट सकता है। ऐसा ये 180 डिग्री मूव कर सकता है, इसको आप 180 डिग्री मूव नहीं करा पाओगे।
तो मतलब जिसको जैसे कि अगर फसल काटनी है तो वो साइड पैक ले, और जिसको वीडिंग वगैरह काम करना वो बैक पैक ले सकता है।
बैक पैक ले, बिल्कुल 100% यही है। जिसको केवल Harvesting करना है तो उसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है साइड पैक। उससे आप टीलिंग भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि साइड पैक है तो उससे टीलिंग नहीं होगी, उससे भी टीलिंग होगी, लेकिन किसी को व्यक्ति को केवल टीलिंग करनी है तो फिर मैं कहता हूँ कि उसको बैक पैक लेना चाहिए ऐसा।
तो सर ये तो बात होगी एक बेसिक जानकारी की। अब अपने मॉडल दिखा दीजिए हमारे किसान भाइयों को, ताकि उनको भी लगे, उनको उनके एज ए रिक्वायरमेंट उनको कौन सा लेना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं यहाँ से। तो अक्षय जी शुरुआत बताइए, ये कौन सा मॉडल Brush cutter है और कितनी कीमत और उसके साथ में किसान भाइयों को आप क्या क्या चीज़ें देंगे?
जी सर। सर सबसे पहले ये अपना बेसिक मॉडल है 2 स्ट्रोक 52 सीसी, 52 सीसी में 2 स्ट्रोक इंजन है, साइड पैक है ना। अब बात करते हैं क्या क्या आएगा, तो आप कोई सा भी मेरा Brush cutter ले लेंगे, सब में जैसे कि मैंने ये आगे रखे हुए हैं, एक बार आपको दिखा भी देता हूँ मैं।
जी जी।
कोई सा भी Brush cutter लेंगे उसमें एक तो ये 80 दांत की ब्लेड आएगी आपको साथ में। ये कहाँ पे जहाँ पे भी आपको Harvesting करनी है, है ना, जैसे कि गेहूँ हो गया अपना, इसके बाद में धान होता है, ऐसी कोई सी भी Harvesting जहाँ पे करनी है वहाँ पे ये बेस्ट है, ठीक है। एक ये 3 दांत की ब्लेड आती है जो इसके साथ में आती है, जहाँ पे भी आपको देखिए तुअर हो गया या लचका हो गया, है ना, जहाँ पे भी ऐसी चीज़ें काटनी है, चारा हो गया, वहाँ पे ये 3 दांत की ब्लेड से ही कटता है। तो एक 80 दांत की ब्लेड, एक 3 दांत की ब्लेड, एक ये नायलॉन का ट्रिमर जिससे कि हरी घास, जो हरी जंगली घास जो बरसात में उग जाती है नॉर्मली, वो इससे कटती है, है ना। ये 3 चीज़ें इसके साथ में बाय डिफ़ॉल्ट आएगी। इसके अलावा एक अपना पेडी गार्ड, ये गार्ड, ठीक है, जिससे कि क्या है कि अपने ऊपर उड़ के कुछ सामान नहीं आए, मतलब जब भी आप कुछ Harvesting कर रहे हो या कोई निंदाई गुड़ाई कर रहे हो तो आपके ऊपर उड़ के कुछ आए नहीं, उसके लिए प्रोटेक्ट करता है उससे। और इसके बाद में ये क्रॉप कलेक्टर, ये क्रॉप कलेक्टर बाय डिफ़ॉल्ट इसके साथ में आएगा, और टूल बॉक्स और एक बेल्ट, ये सब चीज़ें इसके साथ में आती है।
बाकी तो सर सारी चीज़ें आप दे ही रहे जिसकी किसान भाई को ज़रूरत है।
जी बिल्कुल।
बाकी जिन किसान भाइयों को अलग ज़रूरत है वो अपने हिसाब से और भी एक्स्ट्रा परचेज कर सकता है, उसमें तो कोई
बिल्कुल बिल्कुल कर सकता है। उसमें हमारे पास में tiller, chainsaw attachment, water pump attachment, saw blade, ये सब भी है। मैं आपको वो आगे वो भी बताऊंगा।
नहीं। तो इसकी कीमत क्या रखी है सर इन अटैचमेंट के साथ जो अभी आपने बेसिक अटैचमेंट बताए थे?
सब बेसिक अटैचमेंट के साथ में एक 80 दांत की ब्लेड, 3 दांत की blade, nylon trimmer, guard, crop collector, tool box, belt, handle, ये सब चीज़ों के साथ में इसकी जो कीमत है वो है 9000 रुपये। ये कैश ऑन डिलीवरी हो जाएगा, इसमें ट्रांसपोर्टेशन फ्री है आपके घर तक का या आपके टाउन तक का, जो भी सहूलियत होगी उस हिसाब से।
इस 9000 की कीमत में आप विथ ट्रांसपोर्टेशन, यानी कि उसके अलावा किसान भाई को एक भी रुपये अलग से पेड नहीं करना पड़ेगा।
नहीं सर, इसके अलावा एक भी रुपया अलग से पे नहीं करना पड़ेगा।
चलो बहुत ही बढ़िया सर। इस कीमत में आज की रेट में कहीं पे भी पूरे हिंदुस्तान में आप घूम जाइए Brush cutter नहीं मिलेंगे। बाकी सारे बहुत ही दिखने में, जैसे कि अभी हम आप डेमो के वीडियो भी देख रहे हैं, बहुत ही शानदार चल रहा है, कहीं कोई मजबूती में कमी नहीं। वही Brush cutter आप बहुत ही बढ़िया कर रहे हैं सर, किसान भाइयों के लिए इस रेट में लेके आना मतलब एक बहुत ही अचंभे की बात है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो सर अगले Brush cutter पे आ जाते हैं सर।
सर यही इसका बैक पैक वर्जन है, ये साइड पैक है, ये बैक पैक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था।
ये 52 cc 2 stroke.
52 cc 2 stroke back pack version है। ये 9000 रुपये का था, ये 10,000 रुपये का है। जी
और सर अगले में आ जाते हैं, ये 4 स्ट्रोक है।
सर।
ओके
जी सर, ये 4 स्ट्रोक का 35 सीसी का इंजन में आएगा।
जी,
मतलब अगर मैं बोलता हूँ आज की तारीख में Harvesting के लिए, अगर केवल Harvesting करनी तो 4 स्ट्रोक 35 सीसी बेस्ट है, ऐसा उसी का बैकपैक वर्जन है ये।
ये उसी का वर्जन
बाकी मैं आपको सजेस्ट करूंगा, जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बोल चुका हूं, ऐसा नहीं है कि मुझे ये बेचना नहीं है, मेरे पास तो सभी है प्रोडक्ट है, मुझे तो सभी बेचना है, है ना।
जी।
बाकी आपकी सहूलियत के लिए, आपके लिए क्या सही रहेगा उसके लिए side pack 4 stroke harvesting के लिए अभी के सीज़न के लिए बेस्ट है। ऐसा ये 35 सीसी का है, इसकी जो कीमत आएगी ये 12,000 रुपये का आएगा, इसमें भी ट्रांसपोर्टेशन फ्री है। ये 13,000 रुपये का आएगा बैकपैक वर्जन, इसमें भी ट्रांसपोर्टेशन फ्री है, ट्रांसपोर्टेशन सब में फ्री है।
तो अगले पे आ जाते हैं, ये है अपना।
सर फिर ये जैसा कि मैंने आपको बताया था कि व्यक्ति को 2 स्ट्रोक का पावर चाहिए था और लेकिन इंजन 4 स्ट्रोक का चाहिए था, तो उसके लिए ये 50 सीसी में 4 स्ट्रोक Brush cutter है। ये साइड पैक है और ये बैक पैक है। और अगर इसकी कीमत की बात की जाए तो जो इसकी कीमत है ये 15,500 रुपये है। इसके साथ भी सारी एसेसरीज़ वही जो मैंने आपको बताई थी वो सब इसके साथ में भी आएगी। और इसकी जो कीमत है बैकपैक की वो है 16,500, इसमें भी सारी एसेसरीज़ आएगी।
तो सर Brush cutter के बारे में आपने सारी डिटेल दे दी, कीमत इनकी बता दी।
जी
अब जो किसान भाई अलग से जो एसेसरीज लेना चाहता है साथ में, जैसे कि टीलर की ज़रूरत है या चेन सो अटैचमेंट या, तो इनकी कीमत भी बता दीजिए एक बार साथ ही साथ, ताकि अगर उनकी इनकी भी ज़रूरत है तो साथ में खरीद पाएँ।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर, जैसा कि आप ये देख रहे हो कि ये 100 ब्लेड है, ये इसका अपने पास वीडियो भी है, आपने पिछली बार आपने काट के देखा भी था। तो ये 100 ब्लेड, इसकी कीमत 600 रुपये है, ठीक है। अगर आपको ये लेना है तो इसके 600 रुपये अलग से पे करने पड़ेंगे आपको, ठीक है। इसके अलावा मेरे पास में टीलर अटैचमेंट, चेनसॉ अटैचमेंट और वाटर पंप अटैचमेंट। ये वाटर पंप अटैचमेंट है, ये चेनसॉ अटैचमेंट है, इसमें 11 इंच का गाइड बार आएगा, ठीक है। और जो टीलर अटैचमेंट में 3 डिज़ाइन है मेरे पास में, ये तीनों डिज़ाइन है।
ये तीनों दिख रही जो,
इसमें मेरे पास में 8 इंच, 11 इंच और 13 इंच, इन तीनों इंच की ब्लेडें मिल जाएगी। मतलब आपको अगर थोड़ा छोटा चाहिए इससे तो छोटा भी मिल जाएगा और इससे बड़ा चाहिए तो इसमें बड़ा भी मिल जाएगा।
इसकी क्या कीमत रखी सर?
सर ये chainsaw attachment, water pump attachment या तीनों टीलर अटैचमेंट, आप कुछ भी ले लीजिए, सबकी कीमत 3000 रुपये है। इसमें भी पूरा ट्रांसपोर्टेशन पेड करा हुआ है।
जी। तो अक्षय जी आप बहुत ही बढ़िया Brush cutter लेके आए, सारे अटैचमेंट आपने दिखा दिए।
जी
अब जो किसान भाइयों को जिसकी ज़रूरत है वो अपने हिसाब से तय करके खरीद ही लेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन अब जो किसान भाई खरीदना चाहता है तो सबसे पहले तो मशीन खरीद रहा है किसान भाई, तो थोड़ी गारंटी वारंटी की भी उम्मीद करता है।
जी सर, जैसा कि आपको पहले भी वीडियो में आपको बता चुके हैं और हर वीडियो में बताते हैं, और हमारे कोई सा भी प्रोडक्ट लो सब पे 6 महीने की आपको वारंटी मिलेगी, पार्ट रिप्लेसमेंट वारंटी। आपसे 1 रुपया भी नहीं लेगा। जो भी पार्ट ख़राब हुआ 6 महीने के अंदर तो आपको free of cost, even courier का चार्ज भी नहीं लेंगे, आपको वो डिलीवर देंगे।
अच्छा, मतलब piece to piece replacement.
Piece to piece replacement नहीं, part to part replacement. Engine ख़राब हुआ तो इंजन में जो चीज़ ख़राब हुई वो पार्ट आपको उपलब्ध कराएंगे, ऐसा जी।
जी। चलो ये हो गई गारंटी वारंटी के बाद। अब बात कर लेते हैं जो किसान भाई इसको खरीदना चाहता है तो पेमेंट प्रोसेस और बुकिंग प्रोसेस क्या है?
पेमेंट प्रोसेस का ऐसा है कि आपको जो भी मशीन चाहिए, कीमत तो आपको पता ही है, 9,000 10,000 आगे जो भी है मैंने बताई है, तो उसमें से 2,000 रुपये आपको एज ए बुकिंग अमाउंट देना है और जो बचा हुआ रुपया है वो कैश ऑन डिलीवरी होगा। 2,000 रुपये आपको पहले कंपनी के अकाउंट में डालने रहेंगे और जो बचा हुआ रुपया रहेगा जब आपके पास में मशीन आएगी उस समय आपको देना रहेंगे।
तो सर इन Brush cutter के बारे में हमें जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत ही बढ़िया मशीनें लेके आए हैं, इसके लिए मैं आपको बधाई दूंगा क्योंकि किसानों की सेवा में आप हमेशा लगे हुए और सस्ती से सस्ती और अच्छी से अच्छी मशीनें प्रोवाइड करवा रहे हो।
जी बिल्कुल बिल्कुल सर। और इसके अलावा मैं एक चीज़ और बोलना चाह रहा हूँ जो छूट गई थी मुझसे, कि इसके स्पेयर पार्ट्स सारे हमारे पास में उपलब्ध हैं। और कोई किसान भाई अगर तकलीफ़ पा रहा है, किसी ने कहीं और से मशीन ले ली है लेकिन स्पेयर पार्ट्स की अवेलेबिलिटी नहीं हो पा रही है, तो वो भी हमें कांटेक्ट कर सकता है। ऐसा नहीं है कि हम केवल उन्हें ही सर्व करना है जो हमसे मशीन लेते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी Brush cutter है, आपको कोई स्पेयर पार्ट्स चाहिए, उसके लिए भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
ये तो बहुत ही बढ़िया करा क्योंकि बहुत से किसान भाई वीडियो के नीचे कमेंट करके बताते हैं कि हमें पार्ट्स नहीं मिल रहे, पार्ट्स नहीं मिल रहे।
जी।
तो दोस्तों पार्ट्स की भी ज़रूरत है तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। और वैसे इन Brush cutter को आपको खरीदना और भी ज़्यादा डिटेल में जानकारी लेनी तो स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर संपर्क कीजिए, आपको सारी जानकारी मिल जाएंगी। बाकी Drizzle India company में खेती किसानी की लगभग सारी मशीन आपको मिल जाती है, तो अगर आप यहाँ आके विजिट करना चाहते हैं तो बहुत ही बढ़िया है, और नहीं तो आप फ़ोन कॉल पर संपर्क करके इन मशीनों को आप अपने लिए मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया और वीडियो को आपने यहाँ तक देखा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और इन Brush cutter के बारे में आपका क्या सोचना है, कौन सा मॉडल पसंद आया, कौन सा अटैचमेंट पसंद आया, ये बात आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और चैनल पे पहली बार आए तो ऐसे ही खेती किसानी के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलता हूँ दोस्तों बहुत ही जल्द एक नए वीडियो में, जब तक के लिए जय जवान जय किसान।